परवा नहीं रहती बिस्पान भी कर जाते ही कौन संत है जिसने संसार का बिस्पान नहीं किया संसार ने उनके उपर पत्थर पैंके उनको जहर दिया उनको मारा कतल किया फासी दी जीसस को फासी मंसूर के हाथ पाउं काटे फासी पलटका दिया सुक्रात को जहर पिला दिया मीरा को जहर पिला दिया बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की गुरुनानक देव जी के उपर भी चट्टान खिसका दी मारने के लिए उन्होंने अपनी एक उंगली के इशारे से वो चट्टान को रोका शक्तिवान थे शक्तिवान है क्योंकि भगवान के ही जो स्वरूप है वो शक्तिवान है जो पवित्र परंपवित्र है वो शक्तिवान है पवित्रता में शक्ति होती है जरा मरन मोक्षा है तो इस जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वो ही तो पिलाएगा अम्रित तो मिलता है महापुर्शों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहां मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीडी सिग्रेट शराब गांजा बान तंबा कुल मांस मटन बीफ बलड जिवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापाहर यह सब जहर है तो संसार भेगा क्या इच्छाद्रेस वह अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वह भगवान के भी सामने तल्वार लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरणा कश्यको भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क लेली आत्मे खड़क निकाल ली जैसे नर्सिंग भगवान प्रगट रही लिए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेंगे कि लिंग्स करेंगे क्या कि विचारे करेंगे क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी फिलाएंगे तो संतों को मारेंगे गाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मुह कर देंगे गदे पे निकाल देंगे बटागे क्यों संत अमरित पिलाना चाहता है अमरित इनको भाता नहीं जैसे गदे को कोई घी पिलाए और गदा कहेंगे क्या करते हो मेरी गरदन को तोड़ रहे हो ऐसा ही हाल है तो फिर गदा भी मारेगा नकारेगा अमरित पीने से लेकिन भगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्रह में रह करके भगवान का आश्रह यहीं भगवान की शर्ण भगवान की शर्ण तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति भगवान की किसी शुद्ध भक्त के चल्णों में जाके मात आटे के प्रणाम करें गुरू रूप से स्विकार करें तो भगवान की शर्ण मानी जाती है भगवान की शर्ण डारेक्ट नहीं मिलती है शास्त्रों में मना किया है बगवान के किसी शुद्ध वक्त की शर्ण में जाने से ही बगवान की शर्ण मिलती है डाइरेक्ट अपर्च नहीं होती इसलिए बगवान स्वेम गुरू बनाने की शिक्षा देते हैं गुरू बनाए कुष्ण बल्राम संदीप नी मुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने 64 दिन में 64 कलाएं प्राप्त करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही है उनको जरुत नहीं नहीं शिक्षा देने के लिए समाज में 64 दिन में 64 कलाँ कोई प्राप्त कर सकता है ये भी इशारा किया बगवान ने बगवान ने इस धरदाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लेलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानवां से ब्रह्मा जी से सबसे एक-एक हात उपर थी उससे ज़्यादा नही समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूँ लिए देखो मैं भी तो गुरू बना रहा हूं चाहिए 64 दिन के लिए ही सही चौसट गलाओं के लिए सही राम के भी गुरू थे गुरू बिन गती नहीं होती गुरू बिन घ्यान नहीं मिलता गुरू बिन एंकार कौं काकेगा तुम्हरा मैं कोई कहता है श्रडी के सहंबावा मेरे गुरusz जी है मैं कहता हूं तुम अभी 40 California वह श्रडी के सहंबावा को सवर्ष से उपर timeline वो तुम्हारे गुरू कपन गए बोलो महराज हमने गुरू मान रखा एंग अच्छा चलो ठीक गुरू मान मोन दख्वान भर्ण कर तो एक पवित्र होता है बहुता हो सके पवित्र टात्मे भी तो तुम्हारे उपर बीचे उतरनी चाहिए तुम तो शराप पी रहे हो मensor जूंट बोल रहे हो बेहिमान कर रहे हो चोरी कर रहे हो दुनिया को सता रहे हो तुम कैसे उनकी शिष्ष होगे शिष्ष का धर्म है क्यों गवान की शर्ण में रहे अपने गुरु के इंस्ट्रेक्शन्स का पालन करे पवित्रता को अपनाए गंदगी को साफ करे धर्म को अपनाए अधर्म को नश्ट करे तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिये कि हम तो मानते हैं स्री डी के साहिवावाग कोई बलता हम जलाराम बापू को मानते हैं तो जलाराम बापू तो अभी नहीं तो कोई बलता हम गुरु जगत गुरु स्री कृष्षन जगत गुरु तो महाराज उनकी चरणों में तो मेश्रीकृर्षिनिंग भगवान ने गीता बोली है अपने शिच्ष के लिए तो शिच्ष बनौ अरजुन की तरह तो भगवान सरी कुष्ण कि इन्स्रिक्षिन उसका पाल्न करो। कि उनके शिक्षा को सुस्विकार करो। भगवान कह रहा है कि मेरे आष्राम रहकरके जो जला मरण से छुटकरा पाना चाहता है। कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करें जरा मरन मोक्षाय जरा मरन से मुक्त होने के लिए कि बार बार जनम बार बार मरन इससे मौक्ष प्राप्त करने के लिए छुटकारा पाने के लिए बवागान स्रीकृष्ण करें कि मेरी शर्ण में रहकर के यत्न करना चाहिए मेरी शर्ण में रहकर के यह जरा और मरण से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यानि मेरे भजन करनी चाहिए मेरे सेवा करनी चाहिए मेरा नाम जिप करना चाहिए, मेरा कीर्तन करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए हारे खणारे खुष्णा हुर्णा क्रिश्ण कुष्णा हरे नाचना चाहिए जुएंज़्छ 52 अरे खुंती के नंदन अर्जुन जो तुकुछ खाता है करता है देता है तपता है उसा मेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरे लिए होनी चाहिए मुझे पृसंद करने के लिए कर यद करोसी यद असनासी यद जोसी कुछ आउती देता है स्वाह मेरे मेरे लिए कर वासुदेव यग कर लोग देवताओं के मन तो चारण करते हैं आउतियां देते हैं इंद्र देवाई इन्नमा स्वाह और फिर टार्थना करते हैं हमको महल दो गोड़ा दो नौकर दो रानी दो सुख दो सुविदा दो अफसराएं दो सारी अफसराओं के लेके बैठे हमें तो अफसरा दो इंद्र है मन तुमारा यह शरील में हमारा जो मन है यह इंद्र है यह इंद्र के यह चारों तरफ हजार नगन अफसराएं खड़ी होती हैं विचारों में ही सही सपनों में ही सही यह मन में ही सारा संसार समाई थे समाया है यह मन ही भोगता बनना चाहता है मन ही इच्छा करता है मन ही द्वेश करता है मन ही मनुष्याणा करम बंद मोक्षय यह मन ही तो है मनुष्यों के अंदर जिससे मनुष्य शब्द बनाएं यह म ये चाहे तो जेल में ले जाए बेड़ें में डाल दे ये चाहे तो नरक में ले जाए ये चाहे तो अपसराओं से मिला दे ख्वाबों में ये सही हाकिकत में भी मिला दे और ये चाहे तो परमीश्वर से मिला दे ये मोक्ष्या कारण भी बन जाता है मन, मन ये मनुश्यानाम कर्म बंध मोख्षय, ये कर्मों के बंधन में डालता है, तो मन से सावधान रहना, मन की गती समझना, कि ये कहां कौन सी चाल चल रहा है, किस मारक पर जा रहा है, तो वगवान सरी कृष्ण कहते हैं कि ये मन संसार में भटकेगा तुमारे बश में नहीं होगा जब तक तुम मेरी शर्ण में इसको नहीं लगा दोगे मेरी शर्णों में इसको नहीं लगा दोगे मेरी सेवा में इसको नहीं लगा दोगे मेरे कीर्टन में इसको नहीं लगा दोगे जब तक ये मेरे लिए नाचेगा नहीं ये तुमारे बस में नहीं होगा तो इसको मेरे सेवां में लगा दो ये अपने आपशान बस में हो जागा और तुमारा मित्र बन जागा तुम्हारा कल्यान चाहने वाला बन जाएगा इमान जरा मरण मोक्षा है तब तुम्हें जरा बुड़ापा और मरण यानी मृत्यू से छुटकारा प्रात कर सकते हो और कोई मार्ग नहीं बतलाया भगवान नहीं होता कोई मार्ग तो यहां बोलते नहीं बोला जरा मरण मोक्षा है मामा सुट्य तन्ति जो मेरी शवर में रह करके जनम मरण से छुटकारा पाने का प्रियत्म करते हैं ते ब्रह्म तद्विदू वो ही ब्रह्म को पहचानते हैं ब्रह्म क्या है भगवान क्या है परमात्मा क्या है आत्मा क्या है ते ब्रह्म तद्विदू परम ब्रह्म क्या है ते ब्रह्म तद्विदू कृच्णम अध्यात्मम कर्म चयक्लम और वो ही जानते हैं मुझ परमेश्वर को, मेरी आत्मा को, मेरी सुप्रीम सौल को, मुझ सुप्रीम ब्राह्मन को, परम ब्राह्मन को, परम आत्मा को ते ब्राहमत अजिदू कृटशनम अध्यात्मप वो ही जानते हैं आत्मा के विशचे में वो ही जानते हैं कर्म के क्षेत्र को, करम फिल्ड को वो ही जानते हैं अध्यात कुछेत्र को आत्मा के फिल्ड को चाखिलम और पूर्ण जो इस्तार है भगवान का उसके बिसे में उनको ही जानकारी है जो मेरी शर्ण में रहके जरामरण से मुक्त होने का प्रियास करते हैं यानि मेरी भक्ति करते है जरामरण मोक्षायो मामा सृतियत अंतिये ते ब्रहमत तद्विदु कृस्मम अध्यात्मम कर्म चाखिलम अध्यात्म क्या है आपकी आत्मा ही अध्यात्म है यहाँ पर अध्यात्म आत्मा को कहा है जो इटर्नल है फुल अफ बलीस है आनंदमई है हमेशा के लिए अध्या जो है आत्मा आत्मा अजर अमर अविनाशी है आनंदमई है ज्यानमई है आप सब है आत्मदेव आप सुरिय के समान तेजस्वी है लेकिन ये च्छे शक्तरों ने च्छे विकारों ने और बारे खजानों ने घेर करके ये घेर करके बैट गए आपको आपके उपर बादल की तरह चागए काले बादल मन रहा गए अब ये सुरिय तो लुपत हो गया दिखाई नहीं पड़ता और दिखाई पड़ते हैं काले बादल दिखाई पड़ते हैं शरीर कि मैं शरीर हूं मैं ताकत्वर हूं मैं रूपवान हूं मेरे शरीर हैं मेरे बच्चे हैं मेरे पत्नी हैं मेरे परि यह शरीर दिखाई देते हैं अश्ट्य वक्र महाराज ने जनक्रिशी को फटका रहा था जनक्रिशी बड़े-बड़े बिद्वानों से ब्राह्मुनों से सत्संग करवा रहे थे अपनी महल में तर्व के तर्व शास्त्रार्थ चल रहा था बिद्वानों जो स्कॉलर्स हैं जिनको शास्त्र का तोता रटन्त का ज्यान है अनुभव नहीं जब यह सत्संग में अश्टावक्र पदारे तो इस सारे विद्वान ब्रहामन हस पड़े पंडित पैंडित जिनको पंडित कोई जिनोंने धन समझा है रहस पड़े अश्टावक्र जी को देख करके अश्टावक्र उनका नाम ही अश्टावक्र है उनका शरीर आठ जगे से टेड़ा मेड़ा था उनके पीछे भी शाप लग गया उनकी पिताजी का उनके पिताजी ब्रहमन थे कर्म कांडि ब्रहमन जोतिस विद्यावाले शनी नवग्रह के जाप करवानी वाले कर्म कांडि ब्रहमन अश्टावक्र जब पेट में थे मा के पेट में सात्वे मैंने में जब बच्चा पहुंसता है तो कोई सिख्षा देने की पद्धिती चली आई है आज भी है कल भी थी जैसे नारद मुनी ने भक्त प्रलाज जब गर्भ में थे कयादु माता के तब नारद मुनी ने उब्देश किये थे कयादु को और वो सारे उब्देश बालक भक्त ने सुन लिये थे आद्यात कुझान बगवत कताएं ठीक वैसे ही ब्रहमन कहते हैं पिता अश्टावक्र तो बालक है नाम तो ये उनके शरील में अच जगेसे टेड़ा मेड़ा है इसलिए नाम अश्टावक्र पड़ गया उनके प्ताजी ने ही शाप दे दिया कि तो अश्टावक्र नाम से जाना जाएगा तेरे शरील में आच जगेसे बानुट होंगी टेड़ा मेड़ा होगा तो मेरे एग में बात नहीं सुनता पिता जी वेचारे मेहनत करते थे बच्चे को तैयार करते थे करम कांड़ी द्वान बने तो शिक्षा देते थे करम कांड़ की लें बालक बड़े चातने थे इन्होंने सोचा कि जो पिताजी जो शिक्षा मुझे दे रहे हैं इस शिक्षा दे सो संसार में आदमी फस्ता है यह तो सब्वोिं इंद्र-चंद्र को मनाने वाली विद्द्या है बोग विलाश्यों को चाहने वाली विद्या है यह तो कर्म करन maybe कि हैं यह तो ससार में हैं कि तुम शनी को याप walाती करो इंद्र को आउती दो चंद्र को आउती दो वायुदेव को आउती दो और इसे फिर घोडा गाड़ी मांगो दन बैबाव मांगो इश्ट्री पुत्र मांगो यह तो समसार में प्रसानी वाली विद्या है झाल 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 झाल